केट केम टूटोरियल में आपका स्वागत है पिछले लेक्चर में हमने देखा था परपेंडिकुलर मेट क्या है आज हम देखेंगे टेंजेंट मेट क्या है इसके लिए पहले हम इस मेट को सप्रेस करते हैं राइट क्लिक कीजिए यहां एक आप्शन है सप्रेस अब वह देखेंगे एक्शल में टेंजेंट मेट क्या है तो मेट में जाएए अब हम सलेक कीजिए टेंजेंट अब हम इस सर्फेस पर इस सर्कुलर पार्ट को टेंजेंट बनाएंगे इस सर्फेस को सलेक कीजिए इस सर्कुलर पार्ट को सलेक कीजिए यह देखिए यह इस सर्फेस पर टेंजेंट हो गया है, जो भी घुमाएं आप तेकिन यह अब टेंजेंट हो गया है, आप चाहे तो reverse टेंजेंट कीजिए, forward टेंजेंट कीजिए, इसमें एक option है, आप चाहे तो distance बना सकते हैं, दो tangent या दो piece के बीच में आप कितना distance रखना चाहें, 0, 20 mm, 30 mm, जैसा distance आप चाहें, 0, यह था tangent mat, ओके, ओके, अब यह piece इस surface पे tangent हो गया है, यह देखिए, आप चाहें जहां गुमाएं, वो इस surface पे tangent ही होगा, आप चाहें, रोल करें या कोई, तो यह है tangent mat, बहुत useful tool है, उमीद करते हैं, आपको वीडियो पसंद आया हो